हमेशा आपने देखा होगा फिल्मों को बेचा जाता है उनके फेस वैल्यू पे, मतलब उसमें काम करने वाले एक्टर्स को एकदम आगे रखते हैं पैसा कमाने के लिए। लेकिन कभी ऐसा देखा है जब फिल्म में खुद बादशाह shahrukh khan मौजूद हो, लेकिन उनका नाम लिए बिना ही फिल्म को पूरी दुनिया के सामने उतार दिया जाए। dunki का पहला पोस्टर आया जिसने हर किसी को बताया अब तक जो सिनेमा में बना है वो सिर्फ trailer था, असली पिक्चर तो अब आएगी मेरे दोस्त। बट इंटरेस्टिंगली इस पोस्टर पे ना तो फिल्म का नाम लिखा गया और ना ही किंग एस आर के का कोई जिक्र था, बस नीचे छोटा सा लिखा था rajkumar hirani फिल्म। बॉस जिंदगी में कुछ करो ना करो, बस इतना सॉलिड नाम जरूर कमाना जिस पर लोगों को shahrukh khan से भी ज्यादा भरोसा हो जाए। पूरा बॉलीवुड साउथ को कॉपी करके करियर चला रहा है, लेकिन ये बंदा वो है जिसको खुद साउथ वाले कॉपी करके बिजनेस बनाते हैं। बोलो उसका नाम। Rajkumar Hirani the genius, hundred percent success rate. Boss इतना तो कंप्यूटर भी नहीं देता, कभी तो मशीन से भी गलती हो जाती है, बट राजू सर से नो चांस। देखो मैंने पहले ही बोला था आपसे, पठान जवान की तरह dunki को एस आर के की फिल्म मत समझना, ये rajkumar hirani की दुनिया होगी हंड्रेड परसेंट। हाँ तो पहला पोस्टर आया है, साथ में ढेर सारे सीक्रेट्स की चाबी लेकर आया है। ध्यान से देखोगे तो dunki का खजाना खुल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये पता चल गई है कि फिल्म में shahrukh khan एक सोल्जर का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। अभी तक राजू हिरानी ने कॉमेडी मूवीज को उठाया है, सोशल मैसेज देने की कोशिश की है, तो कभी रियल लाइफ में लोगों को जिंदगी बदलने का मौका दिया है। लेकिन ये पहली बार होगा जब rajkumar hirani एक पेट्रियाटिक सब्जेक्ट को उठाने वाले हैं जो देश के हर कोने में मौजूद सोल्जर्स को एक ट्रिब्यूट की तरह होगा। इससे ज्यादा एक्साइटिंग चीज कोई दूसरी नहीं हो सकती, क्योंकि अपने सिनेमा में सोल्जर्स वाली movie का एक फिक्स पैटर्न बन गया है, राजू हिरानी उसको तोड़ने जा रहे हैं। वैसे नोटिस किया आपने, एक ही साल में तीसरी बार shahrukh khan सोल्जर उर्फ देशभक्ति वाला कैरेक्टर प्ले करने जा रहे हैं। पठान में सीक्रेट एजेंट थे जिसने पाकिस्तान के प्लान्स को फेल कर दिया, फिर जवान में लोगों को एक वोट की असली कीमत समझाई, तो अब dunki में ये सोल्जर क्या करने वाला है, दिमाग में ये सवाल गोल गोल घूम रहा होगा घड़ी पे लटके पेंडुलम की तरह। टेंशन क्यों लेते हो जब आप खुद फिल्म के पोस्टर में लिखा हुआ है बड़ा बड़ा soldier's journey to keep a promise. Direct इशारा है dunki इमोशनल फिल्म होगी, full of twist and turns, जिसमें पब्लिक की आंखों के समुंदर का एग्जाम लिया जाएगा। टिकट लाओ ना लाओ, टिश्यू पेपर जरूर लाना। साथ में रूट मैप भी है। ये सफर शुरू होगा विदेश में इंग्लैंड से और आके खत्म होने वाला है अपने देसी हैदराबाद की जमीन पे। लेकिन डर मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि उस मैप पे पाकिस्तान और अफगानिस्तान का नाम भी मौजूद है। वहां पे अपने सोल्जर के साथ बजरंगी भाईजान वाला मैटर हो गया तो सच में थिएटर फट पड़ेंगे। निन्यानवे परसेंट लोग अपनी जिंदगी में वर्ल्ड टूर के सिर्फ सपने देखते हैं, तो shahrukh khan ने सोचा क्यों ना थिएटर से ही पब्लिक को वर्ल्ड टूर कराया जाए। वैसे ये पोस्टर जितना मामूली और सिंपल दिखता है ना, असलियत में इसका मकसद उतना ही ज्यादा खतरनाक है। एक तीर से दो नहीं पूरे तीन निशाने मारे गए हैं। नंबर वन, वो लोग जो साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से dunki को दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस में खिसकाना चाहते थे, सीधा उनके सर के बीचों बीच चलाई गई गोली की तरह है ये पोस्टर। Release date बाईस नहीं अब इक्कीस दिसंबर होगी। Simple English, no confusion. Number two, वो लोग जिन्होंने इल्जाम लगाए थे कि dunki तो चोर है, इसकी कहानी ओरिजिनल नहीं रीमेक है, उन सब लोगों के लिए वैक्सीन की सुई बन के आया है ये पोस्टर। बहुत दर्द होगा।
जाओ अब देख लो सीआईए की कहानी और dunki का सब्जेक्ट, जमीन आसमान का फर्क है दोनों में। गुरु अब नए इल्जाम ढूंढने पड़ेंगे, दो महीने का टाइम है, अच्छा खासा तैयार होके आइए। नंबर तीन, पोस्टर पे वो रूट मैप सिर्फ फिक्शन नहीं रियलिटी में भी एक इशारा करना चाहता है, समझे या नहीं? इंग्लैंड से लेकर हैदराबाद तक सिर्फ एक बंदा है जो नंबर वन था, नंबर वन है और नंबर वन रहेगा, shahrukh khan द किंग। इनके रास्ते में आओगे तो गायब हो जाओगे। prabhas की फिल्म salaar डायरेक्ट वार्निंग है उनके लिए, इंडिया हो या फिर अमेरिका, पीछे से नहीं सामने से शिकार करेगा, अब सिर्फ dunki का डंका बजेगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.